Samrat पार्ट टू। इस बीच अवकाश वर्मा ने राज्य भर में घोषणा करवा दी कि राजा की मृत्यु हो गई है, इसलिए वह अपना राजतिलक करवाने के प्रयास में था। जब उसने देखा कि राजा वापस आ गया है तो उसके हाथ पांव फूल गए। राजा ने उसकी ओर आंखें तरेरते हुए देखा और कहने लगा, तुमने जो अपराध किया है उसका दंड अब तुम्हें स्वयं ही बता देना होगा। राजा आगे कुछ कहने जा ही रहा था कि उसके राक्षस मंत्री ने बीच में ही राजा को रोककर कहा, राजन, आज से राज्य में जब भी कोई अपराध होगा उस अपराध के बारे में निर्णय लेना आपका काम है और अपराधी को दंड देना मेरा काम है। देखो कि मैं इस राजद्रोही को कैसे दंड देता हूँ। और यह कहकर उसने तुरंत अपना शरीर बढ़ाया और अवकाश वर्मा को अपनी मुट्ठी में भरकर अपने मुंह में डालकर निगल गया। उसे निगल चुका तो वह फिर मानव रूप में आ गया। यह सब देखकर वहां पर उपस्थित सभी लोग डर के मारे बुरी तरह से सहम गए। राक्षस मंत्री के इस कृत्य पर राजा भी डर से कांप गया। उसे यह जानकारी नहीं थी कि राक्षस इस तरह व्यवहार करेगा। अब तो जब कोई व्यक्ति किसी छोटे मोटे अपराध के लिए भी अपराधी घोषित किया जाता तो राक्षस उसे पकड़कर खा जाता। अचानक राज्य में अपराध एकदम बंद हो गए। अगर लोगों के बीच कोई झगड़ा हो भी जाता तो वे न्याय के लिए राजा के पास नहीं आते थे, बल्कि आपस में ही समझौता करके निपटा लेते थे। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए। तब एक दिन राक्षस ने राजा से कहा, यदि जनता अपराध नहीं करेगी तो मुझे भोजन कहाँ से मिलेगा? लोग मुझसे डरकर दरबार में न्याय के लिए नहीं आते, इसलिए अब हमें स्वयं प्रजा के बीच जाना होगा। आप अपराधी का अपराध सिद्ध करेंगे और मैं उसे दंड के रूप में अपना भोजन बनाऊंगा। यह बात राजा राजवर्मा को पसंद नहीं आई। उसने कहा, तुम्हें पेट भर भोजन मिले इसके लिए मेरे मन में बहुत ही बढ़िया विचार है। हम पड़ोसी राज्यों पर आक्रमण करेंगे और उनसे युद्ध करेंगे। युद्ध में जीत हमारी ही होगी और जिन शत्रु सैनिकों को हम बंदी बनाएंगे उन्हें तुम एक एक करके सालों तक खा सकते हो। राक्षस को यह बात पसंद आई। फिर क्या था, तुरंत पड़ोसी राज्य पर चढ़ाई कर दी गई। दोनों राज्यों की सेनाएं आपस में भिड़ गई। पड़ोसी राजा धर्मसेन का सैन्य बल अपार था, लेकिन राजवर्मा की सेन के बीचों बीच राक्षस विशाल बरगद के समान खड़ा था। उसे देखते ही धर्मसेन के सैनिकों के पांव।
डगमगाने लगे। धर्मसेन ने सैनिकों की ऐसी हालत देखकर राजवर्मा ने उससे कहा, मेरे पास सैनिक बल के साथ साथ राक्षस बल भी है। मेरे साथ युद्ध करके तुम अपने सैनिकों की जान के साथ साथ अपनी जान भी खोना क्यों चाहते हो? तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम मेरे सामंत बन जाओ, वरना अपनी जान से हाथ धो बैठोगे। धर्मसेन ने राजवर्मा को कोई उत्तर नहीं दिया, बस अपने सैनिकों को लौट जाने का आदेश दिया। धर्मसेन तथा उसकी सेना जब युद्ध स्थल से लौट रही थी तो राजवर्मा बड़े विकट रूप से हंस रहा था। उसी समय राजवर्मा का पुराना मंत्री धर्मचिंतन कहीं से वहां आ पहुंचा। उसने राजा को संबोधित करते हुए कहा, प्रभु, अब और आगे मत बढ़िए। आप धर्मसेन की चाल को समझ नहीं रहे हैं। आपकी जान खतरे में पड़ सकती है। जो मुझसे डरकर भागा है, मैं उससे क्यों डरूं? लगता है तुम में भीरुता कुछ ज़्यादा ही घर कर गई है। आप ज़रा सोचिए प्रभु, इस समय हम अपने राज्य की सीमांत पर है। धर्मसेन अपनी सेना को अपने राज्य की सीमाओं के भीतर ले गया है। आपके रक्षक मंत्री पर शाप है, वह उस राज्य में तब तक नहीं घुस पाएगा जब तक कि उसे वहाँ के राजा से अनुमति ना मिले। इस स्थिति में केवल आप और आपकी सेना ही उस राज्य में जा पाएगी। आपके राक्षस मंत्री को यही रुकना होगा। ऐसी स्थिति में धर्मसेन आपको आसानी से पराजित कर देगा। तब हमारे राज्य का राजा धर्मसेन होगा और उसकी अनुमति के बिना यह राक्षस वहाँ रह नहीं पाएगा। इसलिए मेरी बात मानकर आप वापस चले जाइए, धर्मचिंतन ने कहा। अब कहीं जाकर राजवर्मा की समझ में असली बात आई। वह जान गया कि राक्षस मंत्री की मदद से पड़ोसी राज्य पर विजय पाना असंभव है। इससे वह बहुत हताश हुआ। उसने धर्मचिंतन से कहा, अब मुझे क्या करना चाहिए? शत्रु सैनिक नहीं मिलेंगे तो राक्षस प्रजा को ही खाता रहेगा। मुझे इससे किसी न किसी तरह छुटकारा चाहिए। इस पर धर्मचिंतन ने कहा, अब आप इस राक्षस को आदेश दीजिए कि वह हमारा राज्य छोड़कर चला जाए। इसी में हम सबकी भलाई है। राजा को यह सलाह पसंद आई। उसने राक्षस से कहा कि वह राज्य छोड़कर चला जाए। इस पर राक्षस एकदम गुस्से में आ गया और राजा को पकड़ने के लिए उसकी ओर बढ़ा। लेकिन जैसे ही वह आगे बढ़ा, वैसे ही राजा की सेना एकजुट होकर उस पर टूट पड़ी। इससे राक्षस का समूचा साहस कफूर हो गया और वह वहां से डरकर भाग खड़ा हुआ। यह देखकर राजवर्मा बहुत खुश हुआ। उसने धर्मचिंतन से कहा, मंत्री जी, मैंने आपके प्रति अन्याय किया था।
लेकिन धर्मचिंतन बड़े शांत और विनम्र भाव से बोला, प्रभु, मानव जब आपस में ही लड़ते रहते हैं तो राक्षसी बल को बढ़ावा मिलता है, लेकिन सभी मानव जब एकजुट हो जाए तो राक्षस उनका सामना नहीं कर सकते। राजा को चाहिए कि वह अपनी सैनिक शक्ति का उपयोग राक्षस शक्ति का अंत करने के लिए करे, अपना राज्य फैलाने के लिए नहीं। आप सम्राट बनने की आकांक्षा छोड़ दीजिए और आपके राज्य में जो मानव रूपी राक्षस छुपे हुए हैं उन्हें ढूंढकर उनका निर्मूलन कर दीजिए। इससे जनता हमेशा आपकी जय जयकार करती रहेगी। राजा राजवर्मा को धर्मचिंतन की सलाह बहुत पसंद आई। उसने उसे फिर से मंत्री बना दिया और फिर कई वर्षों तक वह सुख शांति के साथ राज करता रहा।